आपने कहा KAIZEN पे, KAIZEN में क्या होता था? आपने कहा सर बड़ा आसान था। Kai का मतलब change, Zen का मीनिंग to see और to gain wisdom from doing. इसका कई लोग कंटिन्यूअस improvement मीनिंग निकालते हैं, कई लोग निकालते हैं change फॉर बेटर और कंटिन्यूअस improvement, आपकी मर्जी है। मेरा मानना यह है आपको ये Kai और Zen दोनों का मीनिंग याद रखना है, कंपलसरी है। कभी KAIZEN के बारे में लिखने को आए आपको ये बाकायदा लिख के आना है, Kai का मीनिंग ये है, Zen का मीनिंग ये है। ठीक है, बेसिकली कुछ नहीं है, स्मॉल इंप्रूवमेंट्स को कहते हैं, ये रेडिकल improvement को नहीं कहते। इसके अंदर हम ये याद रखते हैं, हम मेंटेनेंस पे भी फोकस कर रहे होते हैं, जो हमारे करंट जितने हमने अब तक improvement किए हैं उसको तो लेके चल ही रहे होते हैं, साथ में हमें और फर्दर improvement आइडियाज लेके चलने होते हैं। हमने देखा था KAIZEN का मतलब क्या है, इसका मतलब सारे वेस्ट पे एक साथ अटैक करना नहीं है कि हमने सेवन के सेवन वेस्ट पे एक साथ वर्क करना शुरू कर दिया कि ये क्यों आ रहे हैं, कैसे आ रहे हैं, इसको रिड्यूस करो, नहीं। रेदर इसका मीनिंग ये है, रेदर इसका मीनिंग ये है, हम किसी भी वेस्ट के ऊपर एक छोटा सा आइडिया लेके चलेगा, हर एम्प्लॉय अपनी तरीके से आइडिया देगा, एक टीम बनेगी, क्वालिटी सर्कल बनेगा, हर बार सजेशन दिया करेंगे, वो आइडियाज जनरेट किया करेंगे कैसे इस वेस्ट को रिड्यूस किया जाए, और छोटे-छोटे इंप्रूवमेंट्स लेते लेते हम धीरे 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 बढ़ते चले जाते हैं। हम एक टॉर्टोइज की तरह अपने रैबिट को डिफीट करने में लग जाते हैं और इवेंचुअली हम रैबिट को डिफीट कर देते हैं, क्योंकि स्मॉल स्मॉल improvement हमारे को बहुत ज़्यादा रेडिकल improvement ऑटोमेटिकली ले आते हैं at the end of year. ये हमने एक एग्जाम्पल भी देखा था दाइहात्सु मोटर कंपनी का, ये हमारा बेसिकली KAIZEN थे।